हेलो एवरीवन, मैं पल्लवी एक बार फिर से आप सारे लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Aspirants Live में। जैसा कि आप सभी को पता है कि रोज मैं आठ बजे आप लोगों के लिए लेके आती हूँ कॉन्सेप्ट प्लस एमसीक्यू के क्लासेस, जिसमें कल हम लोगों ने पढ़ा था आपका अठारह सौ सत्तावन से अंठावन का जो विद्रोह है, इसके बारे में हमने कॉन्सेप्ट के साथ एमसीक्यू को देखा था। आज हम करने वाले हैं इस क्लास में कंपनी शक्ति की स्थापना, इसका भी हम लोग कॉन्सेप्ट और साथ में एमसीक्यू को करेंगे। ठीक है, अब हम देखेंगे कि आधुनिक भारत यानी मॉडर्न इंडिया, भारत में यूरोपियों का आगमन, यूरोपीय कंपनियों का जो आगमन था, इसके बारे में आज के क्लास में हम लोग देखेंगे। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें। ठीक है, अब देखते हैं, ये ट्रिक आप लोगों को पता होगा, लगभग सारे लोगों को पता होगा। इस ट्रिक के माध्यम से क्या है ना कि आपका यूरोपीय कंपनी जो आई थी भारत में, वह आप लोगों को बहुत ही अच्छे से याद हो जाता है। अब देखिए वो ट्रिक क्या है आपका, पुत्र अडर डैड फंसा। ठीक है, अब पुत्र से हम देखेंगे पुर्तगाली, आया कब था, 1498 में, यानी चौदह सौ अंठानवे में। अ से देखेंगे अंग्रेज, ये आया था आपका 1600 में। डा से देखेंगे डच, ये आया था आपका 1602 में। डैड से देखेंगे डेनिश 1616 में, और फ से देखेंगे फ्रांसीसी, ये आपका आया था 1664 में। और सा से आपका देखेंगे स्वीडिश, ये आपका कब आया था, तो 1731 ईस्वी में। ठीक है, तो ये सारे आपके क्या हो गए, इस माध्यम से जो आपका ये क्या हो गया, यूरोपीय कंपनियों के आगमन का ये जो है आपका एक सही क्रम है। ठीक है, इससे आपका बहुत आसानी से ये याद हो जाता है। अब हम देखेंगे इसके एमसीक्यू। वास्को डी गामा ने यूरोप से भारत तक नए समुद्री मार्ग की खोज जो है कब की थी? ये आप सभी लोगों को पता होगा जी, वास्को डी गामा जो था वह भारत तक जो है नई समुद्री मार्ग की खोज कब की थी। ऑप्शन है आपका 1506, चौदह सौ अंठानवे, सत्रह सौ सात और उपयुक्त में से कोई नहीं। तो कब किया था? चौदह सौ अंठानवे में। कहाँ पे आया था? तो कालीकट पे। कहाँ पे आया था? कालीकट पे। और यहाँ पे जो है इनका स्वागत कौन सा राजा किया था? तो जमोरिन। किसने किया था? जमोरिन ने किया था। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है कि वास्को डी गामा गोवा का सबसे बड़ा शहर है जिसका नाम एक डैश खोजकर्ता के नाम पर रखा गया है। स्पेनिश, जर्मन, पुर्तगाली, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो पुर्तगाली के नाम पर जो है नाम रखा गया है। तो ऑप्शन सी क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखने से पहले देखेंगे कि वास्को डी गामा जो है गोवा का सबसे बड़ा शहर है, ठीक है, जिसका नाम पुर्तगाली खोजकर्ता के नाम पर रखा गया है। यह मोरगुआओ तालुका का मुख्यालय भी है। यह गोवा की राजधानी पणजी से 30 किलोमीटर दूर स्थित है। अब देखिए आप इस सॉल्यूशन में देख रहे हैं कि गोवा की राजधानी आपकी कहाँ हो गई, पणजी हो गई, ठीक है। और अगर हम सबसे छोटे राज्य की बात करें, भारत के सबसे छोटे राज्य की, तो वह भी आपका कौन सा है, गोवा है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम बात करें उसमें भी यह सबसे छोटा है। कौन सा, तो गोवा राज्य जो है। यह 1543 ईस्वी में स्थापित किया गया था और 1961 ईस्वी में तक जो है पुर्तगाली के नियंत्रण में जो है यह आपका रहा था। मतलब कि आजादी के बाद भी जो है आपका गोवा क्या रहा था, पुर्तगाली के कब्जे में रहा था। क्योंकि आजाद तो हमारा देश कब हो गया था, 15 अगस्त 1947 को। अब देखते हैं अगला है आपका कि पुराने पुराने विज्ञान विज्ञापन हमें क्या समझाने में मदद करता है। मतलब कि पुराने विज्ञापन जो आप मैगजीन निकाल लीजिए या विज्ञापन मतलब पेपर में देखते होंगे आप लोग, न्यूज़पेपर तो पढ़ते होंगे, वहां पे एक छोटा सा जो होता है किसी ना किसी चीज का विज्ञापन दिया रहता है, या आप देख लो किसी जॉब, प्राइवेट जॉब के बारे में दिया रहे या फिर किसी यूनिवर्सिटी के बारे में दिया रहे, तो वो विज्ञापन जो है आपका विज्ञापन उसी को कहते हैं। तो ये आपका क्या कह रहा है कि पुराने विज्ञापन हमें क्या समझाने में मदद करता है, मतलब कि पुराने विज्ञापन को देख के हमें क्या समझ में आता है, हम क्या समझ पाते हैं। टाइपोग्राफी का इतिहास, नए उत्पादों के लिए बाजार कैसे बनाए गए और नए स्वादों को कैसे लोकप्रिय बनाया गया, ग्राफिक डिजाइन का विकास, डिजिटल मार्केटिंग का विकास। तो ऑप्शन बी क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट है आपका कि भारतीय इतिहास को विभाजित करने के लिए इतिहासकारों द्वारा किस काल विभाजन का उपयोग किया जाता है। प्राचीन, मध्यमकालीन और आधुनिक, प्रारंभिक, मध्य और अतिकाल, हिंदू मुस्लिम ईसाई, प्राग ऐतिहासिक, ऐतिहासिक, उत्तर ऐतिहासिक। तो हम लोग हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ते हैं, मिराइवल पढ़ते हैं और क्या पढ़ते हैं, एंशिएंट पढ़ते हैं। तो आपका क्या हो गया, पहले क्या आता है, पहले हम लोग एंशिएंट पढ़ते हैं यानी प्राचीन, फिर हम लोग क्या पढ़ते हैं, मिडाइवल, फिर हम लोग मॉडर्न पढ़ते हैं। तो ऑप्शन ए क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। आगे देखते हैं, तो अगला सवाल है कि जेम्स मिल की एशियाई समाजों के बारे में आम धारणा क्या थी।
ऑप्शन है वे यूरोप की तुलना में सभ्यता के निचले स्तर पे थे, वे वे जो है यूरोपीय समाजों से अधिक उन्नत थे, वे प्रगति में यूरोपीय समाजों के बराबर थे, या फिर उनके पास यूरोप से बेहतर अद्वितीय शासन मॉडल थे। तो इसका जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए है, वे यूरोप की तुलना में सभ्यता के निचले स्तर पर थे। ऑप्शन ए क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि जेम्स मिल का विश्वास। स्कॉटिश अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल का मानना था कि भारत सहित एशियाई समाज यूरोप की तुलना में सभ्यता के निचले स्तर पे थे। उनका मानना था कि यूरोपीय समाज शासन, संस्कृति और तकनीकी प्रगति के मामले में अधिक उन्नत था। ठीक है, उसके बाद आपका क्या आता है, यूरो केंद्रित परिप्रेक्ष्य, औपनिवेशिक नीतियों पर प्रभाव और सांस्कृतिक और सामाजिक निर्णय। ये आपका क्या हो गया, जेम्स मिल का विश्वास। मतलब कि जेम्स मिल जो है आपके इन सारे चीजों पे विश्वास रखते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वारेन हेस्टिंग किस वर्ष भारत में बंगाल के पहले गवर्नर जनरल बने थे? बंगाल के पहले गवर्नर जनरल कौन? तो वारेन हेस्टिंग। 1780 में, 1770 में, 1773 में या फिर 1775 में? तो 1773 में। ऑप्शन सी क्या हो गया आपका इसका राइट आंसर हो गया। अगर हम 1773 से अगर पॉलिटी को जोड़ें तो पॉलिटी में आप 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट पढ़े होंगे। क्या पढ़े होंगे? रेगुलेटिंग एक्ट, रेगुलेटिंग एक्ट ये भी आपका कब आया था? तो 1773 में। जब हम पॉलिटी की क्लास करेंगे तो उसमें हम इसके बारे में ब्रीफ से जानेंगे। ठीक है, अगले क्लास सॉरी अगले सवाल को देखते हैं। तो अगला सवाल है कि पुर्तगालियों द्वारा श्रीलंका की खोज किस वर्ष की गई थी? 1545 में, 1678 में, 1505 में या फिर 1670 में? तो 1505 में जो है पुर्तगालियों द्वारा जो है श्रीलंका की खोज की थी। मतलब ऑप्शन सी क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है नेक्स्ट है कि वाइसराय की कार्यकारी परिषद में शामिल होने वाला पहला भारतीय कौन था? सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, तेज बहादुर सप्रू, पी एस शिवास्वामी अय्यर, सैयद अली ईमान। तो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, ऑप्शन ए क्या हो गया आपका इसका राइट आंसर हो गया। और ये रहे आपके कौन? सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। नेक्स्ट सवाल है आपका कि स्वाली की लड़ाई 1612 में अंग्रेजों ने डैश के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी, दानिश, पुर्तगाली, डच या फिर फ्रांसीसी। तो पुर्तगालियों के खिलाफ जो है स्वाली की लड़ाई 1612 में जो है अंग्रेजों ने लड़ी थी। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन बी जो है आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। भारत में पहले ब्रिटिश फैक्ट्री डैश में शुरू की गई थी, मद्रास में, हुगली में, बॉम्बे में या फिर सूरत में? सूरत में की गई थी। ऑप्शन डी क्या हो गया आपका इसका राइट आंसर हो गया।
अब देखेंगे हम ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रारंभिक वर्ष, ठीक है, 1600 ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना, ये जो आपकी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी कब हुई थी? तो 1600 में हुई थी, ठीक है। 1609 में विलियम हॉकिंस जहांगीर के दरबार पहुंचे थे। 1611 में जो है आपका कैप्टन मिडलटन ने सूरत के मुगल गवर्नर से वहां व्यापार करने की अनुमति ली थी। 1613 में जो है आपका ईस्ट इंडिया कंपनी की एक अस्थायी फैक्ट्री सूरत में स्थापित की गई थी। 1615 में राजा जेम्स प्रथम के राजदूत सर थॉमस रो जहांगीर के दरबार में पहुंचे और 1618 तक राजदूत अंत दृश्यी कर के से छूट के साथ मुफ्त व्यापार की पुष्टि करने वाला दो फरमान सम्राट और राजकुमार खुर्रम से प्रत्येक मतलब प्राप्त करने में सफल रहा। 1616 में कंपनी ने दक्षिण में मसूलीपट्टनम में अपना पहला कारखाना स्थापित किया था। कौन सा? तो ईस्ट इंडिया कंपनी। कब किया था? 1616 में। 1632 में कंपनी को गोलकुंडा के सुल्तान से उनके व्यापार की सुरक्षा और समृद्धि सुनिश्चित करने के लिए स्वनिर्म निर्निम जो है फरमान प्राप्त हुआ। 1633 की अगर हम बात करें तो कंपनी ने पूर्वी भारत में हरिहरपुर बालासोर में अपना पहला कारखाना स्थापित किया। सोलह की अगर हम बात करें तो कंपनी को जो है एक स्थानीय राजा से मद्रास का पट्टा मिला। सोलह में कंपनी को हुगली यानी बंगाल में व्यापार करने की अनुमति दे दी गई थी। सोलह में ब्रिटिश राजा चार्ल्स द्वितीय को एक पुर्तगाली राजकुमारी से शादी करने के लिए दहेज के रूप में बॉम्बे दिया था, ठीक है। नेक्स्ट है कि सोलह में अंग्रेजों औरंगजेब ने अंग्रेजों को बंगाल में व्यापार करने कर के लिए क्या किया, एक फरमान दिया था। सोलह सौ इक्यानवे में जो है कंपनी को तीन हजार रुपए प्रति वर्ष के भुगतान के बदले बंगाल में अपना व्यापार जारी रखने का शाही आदेश मिला था। अब 1717 मुगल बादशाह फर्रुख सियर ने कंपनी को मैग्ना कार्टा नामक एक फरमान जारी किया जिससे कंपनी को बड़ी संख्या में व्यापार रियायतें मिली, ठीक है। ये आपके क्या होगी, ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रारंभिक वर्ष। अब आप लोग सोच रहे होंगे ये सारा का सारा तो बोर्ड पे ही है, तो जब आप लोग हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा तो वहां पे आपको एक पीडीएफ दिया जाएगा, हर एक क्लास का पीडीएफ वहां पे अपलोड किया जाता है, तो वो पीडीएफ में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो, कोई दिक्कत नहीं हो, इसलिए ये सारे नोट्स जो है आपको यहाँ पे दिया गया है। अगले सवाल को देखते हैं। तो चंपारण सत्याग्रह डैश में हुआ था, 1914 में, 1923 में, 1917 में, 1920 में। तो 1917 में। अगर हम 1914 की बात करें तो 1914 में आपका क्या हो रहा था, आपका चौदह से एक साल बाद आते हैं 1915, ठीक है। इसमें आपका क्या हुआ था, तो इसमें जो है आपका महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे, ठीक। तो जब वो पंद्रह में भारत आए, ठीक है, सोलह में उन्होंने एक साल भ्रमण किया, भारत का, पूरे भारत का भ्रमण किया। 1917 में इन्होंने क्या किया, चंपारण सत्याग्रह जो है आपका किसानों का जो आंदोलन था, पहला आंदोलन महात्मा गांधी का अगर आपसे पूछा जाए तो चंपारण सत्याग्रह ही भारत का पहला आंदोलन था इनका। और इन्हीं इसी 16 से 17 के बीच इन्होंने एक साबरमती आश्रम की स्थापना की थी। 18 में अगर आपसे पूछे तो 18 में जो है आपका खेड़ा आंदोलन और अहमदाबाद मिल, अहमदाबाद मिल। अब आप अहमदाबाद मिल और खेड़ा जो है, तो अगर आपसे पहला भूख हड़ताल पूछे तो आपका अहमदाबाद मिल में ही जो है भूख हड़ताल महात्मा गांधी ने किया था। तो ये आपका क्या हो गया, महात्मा गांधी से रिलेटेड चंपारण सत्याग्रह। अब चंपारण सत्याग्रह था क्या, तो वहां पे जो है किसानों को क्या किया जाता था, जो मतलब तीन कट्ठे में, मतलब थ्री बाई ट्वेंटी, इसमें जो है आपका नील की, मतलब तीन भाग में जो है आपका नील की खेती करवाई जाती थी। किसकी खेती? नील की खेती करवाई जाती थी। इससे क्या होता था, भूमि जो है आपका वहां का बंजर हो जाता था, फिर वहां पे कोई फसल जो है वह उग नहीं पाता था। ठीक है, तो ये आपका हो गया चंपारण सत्याग्रह से रिलेटेड सवाल। अब देखते हैं अगले सवाल को। पहली या, यात्री रेलवे लाइन बॉम्बे और ठाणे के बीच कब खोली गई थी? अठारह सौ अंठावन में, अठारह सौ चौवन में, अठारह सौ तिरपन में, अठारह सौ संतावन में। तो अठारह सौ तिरपन में। ऑप्शन सी क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। और अगर हम अठारह सौ संतावन की बात करें तो अठारह सौ संतावन की क्रांति जो है वो मैं कल के वीडियो में लेके आई थी, आप जाके उसको प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। बस आप लोग से एक शिकायत है कि आप लोग जो है ना तो वीडियो को शेयर करते हैं, अगर वीडियो अच्छी लगती हो आप लोगों को तो वीडियो को शेयर कीजिए, और हाँ कमेंट जरूर किया कीजिए। जब आप कमेंट करते हैं तो हाँ लगता है जो हाँ चलो बच्चे देख रहे हैं, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना नहीं भूलें। अगला सवाल है कि बक्सर की लड़ाई के बाद डैश के नवाब ने इलाहाबाद और कोरा को मुगल सम्राट को सौंप दिया और ब्रिटिश सैनिकों के संरक्षण में आ गए। बंगाल, भोपाल, बहावलपुर या फिर अवध। तो ऑप्शन डी यानी अवध। इसका राइट आंसर क्या हो गया? Option D.
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्रांसीसियों ने आखिरकार अपने भारतीय क्षेत्रों को भारत को कब सौंपा था? उन्नीस सौ सैंतालीस में, 1950 में, उन्नीस सौ चौवन में या फिर उन्नीस सौ उनसठ में? तो इस क्वेश्चन का आप लोग राइट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट है आपका कि वर्ष चौदह सौ अंठानवे में किस पुर्तगाली अन्वेषक ने यूरोप से भारत के लिए एक नए समुद्री मार्ग की खोज की थी? Vasco da Gama, Christopher Columbus, sir Francis Drake या फिर जॉन कोबोट। ठीक है, तो किसने की थी? वास्को डी गामा ने। तो ऑप्शन ए क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है आपका कि भारत की तरफ से आने वाले समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? बाबर ने, वास्को डी गामा ने, गैलीलियो ने या फिर फेरोंडोज ने? तो किसने की थी? वास्को डी गामा ने। यानी ऑप्शन बी क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि फ्रांसीसी खोजकर्ता वास्को डी गामा पहली बार समुद्र के रास्ते भारत में कहाँ उतरा था? कप्पर केरल, ठीक है, दूसरा है आपका अलीबाग महाराष्ट्र, मीरामार गोवा या फिर मांडवी गुजरात। तो कप्पर केरल में जो है ये उतरे थे। ऑप्शन ए क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है कि उस शासक का नाम बताइए जिसने वास्को डी गामा का कालीकट पे स्वागत किया था। Albuquerque, Don Almeida, Gaspar Correia या फिर जमोरिन। तो किसने किया था? जमोरिन ने। ऑप्शन डी क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट है आपका कि पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ? Vasco da Gama, Dias, Vasco de Almeida या फिर अल्बुकर्क। तो कौन हुए भाई? Vasco da Gama, Vasco de Almeida. कौन हुए? Option C, Vasco de Almeida. तो ऑप्शन सी क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। 1505 में पहले भारत में पहले पुर्तगाली वायसराय द्वारा किस किले का निर्माण कराया गया था? सेंट एंजेला, एंजेलो फोर्ट का, सेंट थॉमस फोर्ट का, फोर्ट इमैनुअल का या फिर फोर्ट सेंट डेविड का? तो सेंट एंजेलो फोर्ट का। ऑप्शन ए क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। आगे है आपका कि भारत में पुर्तगालियों ने निम्न में से किस स्थान पर अपने पहले किले दुर्ग का निर्माण किया था? कोचिन में, गोवा में, कराईकल में या फिर बेंगलोर में? तो कोचिन में जो है पुर्तगालियों ने अपने पहले दुर्ग और किले का जो है वह निर्माण किए थे। ठीक है, तो कहाँ पे किए थे? कोचिन में। तो ऑप्शन ए क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।